थाला कब कैसे क्या कर दें किसी को पता नहीं रहता। थाला की जिंदगी अपनी ट्रेजेक्टरी पे चलती है और थाला के सारे करियर डिसीजंस ऐसे ही अनप्लान्ड तरीके से सरप्राइजिंग नोट पे हमें सामने देखने को मिले हैं। लेकिन इस video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि इस video को लाइक करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी जिम्मेदारी है। तो पहले वो कर लो और फिर इस video में जो डिटेल है वो भी सुन लो। तो चलो सीधे मुद्दे की बात पे आते हैं। आज सीएसके ने अपने सारे ऑफिशियल हैंडल्स पर यह पोस्ट डाल दिया है कि महेंद्र सिंह धोनी नहीं करेंगे कप्तानी इस साल के टाटा आईपीएल 2024 में और उनके नए कप्तान हैं वो बनेंगे ऋतुराज गायकवाड़। अब धोनी के अगर आप करियर की बात करोगे ना, उनके सारे डिसीजंस ऐसे ही आए हैं, चाहे टेस्ट मैचेस की कप्तानी छोड़ने का डिसीजन हो या टेस्ट मैचेस से रिटायरमेंट का डिसीजन हो। उसके बाद यहां पर आप बोलोगे वनडे वर्ल्ड कप के बाद जिस तरीके से उन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया था या फिर वनडे की कप्तानी जिस तरीके से उन्होंने छोड़ी थी, वो सारी चीजें ऐसे ही अनप्लान्ड और सरप्राइजिंग नोट पर उनके सामने उन्होंने लाके रखी हैं। बट यहां पर जो सीएसके का पूरा खेमा था, जो फैन बेस है सीएसके का, सीएसके की आप बोलोगे 99.9% जो ऑडियंस है ना वो धोनी ने खड़ी की है। थाला का जो क्रेज है वो बहुत ज्यादा है। ऑब्वियसली उसके बाद अब फ्रेंचाइज की खुद की जो फैन बेस है वो अपने आप में खड़ी हो गई है। लेकिन अगर आप देखोगे ना, बहुत सारे आईपीएल फ्रेंचाइजेस ऐसे जिनकी जो फैन बेसेस है वो आपके प्लेयर्स कंट्रोल करते हैं। जैसे कि आप अगर आरसीबी की बात करोगे, आरसीबी का majority fan base more than 90% fan base Virat Kohli के दम पे चलता है। मुंबई इंडियंस का 90% ज्यादा फैन बेस आपका रोहित शर्मा के दम पे चलता है और सीएसके का तो 99.9% आपका फैन बेस जो है वो थाला के दम पे चलता है। अब आप ये देखो कि कितना बड़ा एक कल्चरल चेंज आ रहा है, जहां पर आईपीएल में दो सबसे सक्सेसफुल कप्तान जो रहे हैं अभी तक आपकी आईपीएल हिस्ट्री में, वो इस साल अपनी अपनी टीम को कैप्टन के तौर पे लीड नहीं करेंगे। जहां मुंबई इंडियंस ने पता नहीं क्या सोच के रोहित शर्मा को हटा दिया और हार्दिक पांड्या को अपॉइंट किया, तो वहीं महेंद्र सिंह धोनी ने, क्योंकि देखो महेंद्र सिंह धोनी को हटाने की जो आप बोलोगे ना पावर, वो सीएसके में नहीं है। धोनी अपने करियर के डिसीजंस खुद लेते हैं कि उनको कब आना है, उनको कब जाना है, उनको कब कप्तानी करनी है, उनको कब कप्तानी नहीं करनी है। तो यहां पर अब दो सबसे सक्सेसफुल कप्तान यहां पर आपको आईपीएल में लीड करते नहीं दिखेंगे और दो युवा कप्तान। और अगर मैं देखूं ऋतुराज गायकवाड़, वो परफेक्ट एग्जाम्पल बन सकते हैं कि एक टीम को लीड करने के लिए क्या कैरेक्टर चाहिए। जब धोनी को नया नया कप्तान बनाया गया था तो वो भी इसी तरीके के कैप्टन थे, बहुत ही सुलझे हुए स्वभाव के प्लेयर थे। एंड डेफिनेटली यहां पर जो कल्चरल चेंज सीएसके में हो रहा है उसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि धोनी बहुत कुछ सिखा के जाएंगे सीएसके की टीम को और ऋतुराज गायकवाड़ को बतौर कप्तान के तौर पर। यहां पर अगर आप बात करोगे मुंबई के खेमे में ना, वो चीज देखने को नहीं मिलेगी आपको। आपने कल रात का वो फुटेज देख भी लिया होगा जहां पर हार्दिक पांड्या फोर्सफुली यहां पर आपके रोहित शर्मा को हक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रोहित शर्मा के हक करने के तरीके से आपको समझ में आ रहा है कि भाई नहीं नहीं ना ना ना, ये जो दिखाया जा रहा है ये दिखावा है, ये हकीकत नहीं है। और हकीकत क्या है ये रोहित का फैन बेस जानता है। हम हम जो नॉर्मल क्रिकेट फैंस हैं वो जानते हैं। डेफिनेटली अगर आपने अगर लोगों का बर्ताव जज किया है ओवर द ईयर्स तो आपको पता होगा रोहित शर्मा जब खुश होते हैं और जिसको वाकई में दिल से लगाना चाहते हैं, गले से लगाना चाहते हैं, तो विराट कोहली के साथ उनकी क्लिक की गई पिक्चर्स को ना एक बार जरा झांक के देखो और उनमें आपको फर्क पता चल जाएगा कि हार्दिक पांड्या कल जो कर रहे थे वो सिर्फ एक अपनी इमेज क्लीन करने वाले एक पीआर स्टंट था। लेकिन बात यहां पर धोनी की अगर हम वापस से करें, आप खुद सोचो यार, 2008 से लेकर 2023 तक पूरी आईपीएल आपकी वो जो भी फैन बेस है, खासकर सीएसके का जो फैन बेस है, उसने एक ही इंसान को हर बार टॉस टाइम पे देखा है, उसने हर बार एक ही इंसान को ट्रॉफी लिफ्ट करते देखा है बतौर कप्तान, और हर बार एक ही इंसान के चाहे वो सफरिंग मोड हो चाहे वो एंजॉयबल मोड हो, वो एक्सपीरियंस किया है। लेकिन इस बार की कहानी आखिरी एक चैप्टर लिखेगी यहां पर सीएसके महेंद्र सिंह धोनी के साथ, और मुझे लग भी रहा है कि आने वाले वक्त में ना अगला जो आईपीएल होगा उसमें आपको महेंद्र सिंह धोनी का चेहरा बतौर प्लेयर नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, ये जरूर है कि अगले साल में जाते में धोनी चेन्नई के स्टाफ के साथ यहां पर बतौर मेंटोर काम कर सकते हैं और यहां पर फिर एक अलग एक्सपीरियंस वो देंगे अपने, अपनी टीम को, अपनी फ्रेंचाइज को, और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा यहां पर युवा आपके खिलाड़ियों को महेंद्र सिंह धोनी से। क्योंकि देखो, महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा, सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़, ये सारे वो खिलाड़ी हैं जिनके आप अगर इर्द गिर्द भी रहोगे ना तो आप उनकी क्रिकेट बहुत कुछ उनसे ले सकते हो। और अच्छा शिक्षक या फिर आप बोलोगे अच्छा लीडर वो होता है जो अपने कमजोर बच्चों पे या अपने कमजोर खिलाड़ियों पे ज्यादा ध्यान देता है। और जो जिस तरीके से यहां पर महेंद्र सिंह धोनी ने बहुत सारे खिलाड़ियों का करियर शेप किया है ना, चाहे आप बात करो शार्दुल ठाकुर की, चाहे आप बात करो रविंद्र जडेजा की, आज रविंद्र जडेजा की जो पोजीशन है टीम इंडिया में, आज रविंद्र जडेजा का जो रुतबा है वर्ल्ड क्रिकेट में, वो बना के दिया किसने, लगातार भरोसा जताया किसने, that was Mahendra Singh Dhoni. Deepak Chahar पर हाथ किसने रखा हुआ है अभी तक, that is Mahendra Singh Dhoni. Shardul Thakur को इंप्रूव किसने किया, that was Mahendra Singh Dhoni. ऐसे अनगिनत नाम आपको मिल जाएंगे जो बाकी फ्रेंचाइज में जाकर काम नहीं कर रहे थे, लेकिन जब उनको यहां लाया गया तो उन्होंने उनसे परफॉर्मेंस निकाल, निकलवा दी। एक एजिंग भज्जी जिनको बाकी टीम से लेना प्रेफर नहीं कर रही थी, उन भज्जी के साथ एक ऐसी स्पेल डलवाना, आईपीएल की ट्रॉफी उठवा देना, अंबाती रायडू के साथ टाइटल लिफ्ट करना, अजिंक्य रहाणे को पिछली साल पिक करना और उसके बाद उनको ओपनिंग स्लॉट पे भेजना, ये सारी चीजें जो करने की दमखम थी ना, और जो नंबर तीन पे यूज किया उन्होंने अजिंक्य रहाणे को, ये सारे करने की दमखम जो थी वो सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी के अंदर ही थी। आप इतने ज्यादा इंटरेस्टिंग कॉल्स उनके देख सकते हो, उनको आपकी पुणे की टीम ने, पुणे की फ्रेंचाइज ने अच्छे से यूज नहीं किया, बहुत ही ज्यादा बेइज्जत किया था। लेकिन जब सीएसके में वापस आए, आज भी आपको याद होगा जब सीएसके दो साल के बैन के बाद वापस आ रही थी, धोनी बहुत इमोशनल थे उस रीयूनियन पे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आप जो इवेंट उन्होंने सीएसके के लिए होस्ट किया था, तो वो कहीं ना कहीं दिखाते कितना बड़ा एक इमोशनल कनेक्शन। और लास्ट ईयर हुए आईपीएल में जो एक कहानी रची गई थी, हर स्टेडियम, चाहे मुंबई का स्टेडियम हो, चाहे आपका चेन्नई का स्टेडियम हो, चाहे आपके बेंगलोर का स्टेडियम हो, हर जगह पीली जर्सीज ने जमावड़ा लगा रखा था और महेंद्र सिंह धोनी के नाम का जो चैंट था ना, वो पूरे स्टेडियम में पूरे दो महीने गूंजा है, भले ही धोनी का मैच हो ना हो। और यहां पर फाइनल की कहानी रची जरूर जडेजा ने थी, लेकिन उसका जो चेहरा बन के निकल कर आए थे वो महेंद्र सिंह धोनी ही थे।
अब क्या ऋतुराज गायकवाड़ वो कप्तान बन पाएंगे यहां पर जो कि सीएसके की इस टीम को, एक अच्छी वेल बिल्ट टीम को लीड कर सकते हैं यहां पर आईपीएल टाइटल तक, प्लेऑफ तक, या फिर इस साल थोड़ा सा स्ट्रगल करेगी यहां पर चेन्नई सुपर किंग्स और मह-, आपके महेंद्र सिंह धोनी की मौजूदगी में तो, लेकिन बतौर कप्तानी ना मिलने के वजह से यहां पर उनको शायद इस बार थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़े। But definitely this is an end of an era. Rohit Sharma एक मुंबई इंडियंस के कप्तान जिन्होंने आठ सीजन में पांच आईपीएल खिताब अपने नाम दर्ज किए, और दूसरी तरफ महेंद्र सिंह धोनी जिनकी टीम ने maximum number of times IPL final खेला है और पांच बार की आईपीएल विजेता भी है, मुंबई के बराबर खड़ी हुई है वो टीम। और यहां पर डेफिनेटली आप बोलोगे एक रेवोल्यूशन जो आया था कप्तान के तौर पर इंडियन क्रिकेट में, जो लाने वाला इंसान था जिसने इंडिया के लिए सक्सेस सारे लोगों को टेस्ट करवाई और यहां पर चेन्नई की फ्रेंचाइज को अनगिनत ट्रॉफीज लाके दी और यहां पर आप बोलोगे अनगिनत प्लेयर्स दिए जो कि उनके लिए आगे चलकर उनकी फ्रेंचाइज का फेस बन सकते हैं। महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने अपने इर्द गिर्द कभी इतनी सारी हेडलाइंस को खुद से आने के लिए नहीं बोला, लेकिन फिर भी क्रिकेट की हर एक कहानी जब भी चेन्नई के बारे में लिखी जाएगी उसमें महेंद्र सिंह धोनी का जो नाम है वो सुनहरे अक्षरों में दर्ज किया जाएगा। इस पूरी कहानी का, इस पूरे आप बोलोगे जो एक चैप्टर का जो सार बन के निकलेगा वो यही होगा कि शायद सीएसके तो होती लेकिन महेंद्र सिंह धोनी के बिना सीएसके आज वो सीएसके ना बन पाती जो आज के दम, आज के टाइम में वो बन के खड़े हुए हैं। अब देखो बैन के बाद की सीएसके कमबैक की कहानी हम सबको पता है कै-, कैसे बनी थी, क्या टीम सिलेक्ट की गई थी। लोगों ने बोला कि बुड्ढों की टीम है, लेकिन उस बुड्ढों की टीम ने युवाओं की टीम को नाको चने चबवा दिए थे और वो सब हुआ किसके अंडर कैप्टनसी था, that was Mahendra Singh Dhoni. तो यहां पर अब काफी इमोशनल एंगल आ चुका है। कल का मुकाबला और ज्यादा इमोशनल होगा क्योंकि पहली बार यहां पर अब ऑफिशियल हो चुका है, तो पहली बार ऋतुराज गायकवाड़ यहां पर टीम को लीड करेंगे। I wish all the best to Ruturaj Gaikwad and to all the CSK fans and obviously to all the RCB fans. लेकिन सुबह की हमारी रिव्यू, जो प्रीव्यू video है कल के मैच की, वो देखना मत भूलेगा। रोज सुबह साढ़े आठ बजे आपको मिलेगा फ्रेश आईपीएल कंटेंट और इंस्टेंट आईपीएल के मैच के बाद रिएक्शंस। तो ये एक अड्डा है आपका पूरे सीजन भर, आप जहां पर आकर एंजॉय कर सकते हो और डिस्कस कर सकते हो क्रिकेट। तो without wasting any time, like this video and subscribe to Cricbait for daily cricketing content. बाकी मैं आपसे लूंगा अलविदा, बाय बाय, टेक केयर।